हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 7.2 का Question number 2। तो Question number 2 क्या कहता है, express the following as mixed fraction. यहाँ पे हमारे ये कुछ fractions दे रखे हैं और इनको हमें क्या करना है, मिक्स्ड फ्रैक्शन में एक्सप्रेस करना है। जब हमने इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन पढ़ा था तो वहां पर हमने देखा था कि जो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन होते हैं उनको हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिख सकते हैं और मिक्स्ड फ्रैक्शन को हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ये हमारे क्या है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। अब मिक्स्ड फ्रैक्शन क्या होता है, ऐसा नंबर होता है जिसमें होल नंबर भी हो और फ्रैक्शन भी हो। तो यहाँ पे हम इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कैसे लिखेंगे, ए वाला पार्ट हम इसको क्या करते हैं, डिवाइड कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे लिखते हैं 3, ये लिखते हैं हम 20। अब यहाँ पे 3 का टेबल पढ़ते हैं और कब तक पढ़ेंगे कि 20 से ज़्यादा ना जाए। 3 वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री सिक्स जा एट्टीन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन ज़्यादा हो गया तो यहाँ पे ये थ्री सिक्स जा जाएगा, तो यहाँ पे ये 6 टाइम जाएगा, थ्री सिक्स जा एट्टीन, तो यहाँ पे हम 18 लिखेंगे। और यहाँ पे क्या बचेगा, 0 में से 8 जाएगा ना, यहाँ से ये 1 कैरी करेगा, ये हो जाएगा 10, 10 में से 8 जाएगा 2 बचेगा। तो अब हम इस फ्रैक्शन को जो हमारा ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन दे रखा है ट्वेंटी बाई थ्री, इसको किस तरह से लिखेंगे, पहले ये जो आंसर आया है इसको लिखेंगे और जहाँ पर ये डिनोमिनेटर में जो नंबर है ना इसको हम ऐसे ही रखेंगे इस तरह से। अब इसमें क्या बचा है, ये 2 बचा है, इस 2 को क्या करते हैं हम ऊपर लिख लेंगे। यही हमारा मिक्स्ड फ्रैक्शन हो गया, आसान है। अब हम बी वाला देख लेते हैं। तो बी वाला हमारा किस तरह से दे रखा है, इलेवन बाई फाइव। अब यहाँ पे हम इसको डिवाइड कर लेते हैं 5, यहाँ पे 11 लिखेंगे। अब यहाँ पे फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो यहाँ पे 10 लिखेंगे, ये 1 आ जाएगा। तो इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे पहले हम ये आंसर लिखेंगे यानी कि 2 लिखेंगे, उसके बाद में ये जो डिनोमिनेटर में होता है वो सेम रहता है तो 5 को ऐसे ही लिख देंगे। यहाँ पे ये जो 1 आया है इसको हम ऊपर लिख देंगे। तो इस तरह से हम याद रख सकते हैं कि जो आंसर आएगा उसको हम पहले लिख लेंगे और डिनोमिनेटर चेंज नहीं होता है तो उसको हम वैसे ही लिखा रहने देंगे। अब यहाँ पे हम सी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो सी वाला पार्ट हमारा क्या दे रखा है, सेवनटीन बाई सेवन। अब यहाँ पे हम 17 को पहले 7 से डिवाइड कर लेते हैं तो यहाँ पे क्या आएगा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो यहाँ पे ये 14 लिखेंगे, ये क्या बचेगा हमारा, 17 में से 14 जाएगा 3 बचेगा। तो ये हमारा हो जाएगा। यहाँ पे ये जो आंसर है इसको हम पहले लिखते हैं और डिनोमिनेटर को हम ऐसे ही सेम टू सेम उतार देते हैं। ये जो शेष आता है ना रिमाइंडर, इसको हम ऊपर लिखते हैं। तो ये हमारा सी वाले का मिक्स्ड फ्रैक्शन हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट हमारा डी वाला दे रखा है, इसको भी लेख देख लेते हैं, ट्वेंटी एट बाई फाइव। यहाँ पे हम 28 को पहले 5 से डिवाइड कर लेते हैं। फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव।
तो यहाँ पे ये फाइव टाइम जाएगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे क्या बचेगा, थ्री बचेगा। तो इसको किस तरह से लिखेंगे, फाइव यहाँ पे ये जो आया है इसको हम पहले लिख लेंगे, डिनोमिनेटर सेम रहता है, इस रिमाइंडर को ऊपर लिख लेंगे, तो ये हमारा मिक्स्ड फ्रैक्शन बन जाएगा। अब हम नेक्स्ट वाला पार्ट देख लेते हैं, ई वाला पार्ट। ई वाला पार्ट हमारा क्या दे रखा है, नाइनटीन अपॉन सिक्स। तो यहाँ पे हम नाइनटीन को सिक्स से डिवाइड कर लेते हैं, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एट्टीन। तो यहाँ पे सिक्स थ्री जा जाएगा ये एट्टीन, यहाँ पे क्या बचेगा, वन बचेगा। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे इसको हम ऐसे ही लिख लेंगे और डिनोमिनेटर में इस सिक्स को ऐसे ही उतार देंगे और रिमाइंडर को ऊपर लिख देंगे। अब यहाँ पे हम लास्ट वाला पार्ट देख लेते हैं। लास्ट वाला पार्ट क्या कहता है, एफ, ये हमारा दे रखा है थर्टी फाइव बाई नाइन। तो पहले हम क्या करते हैं, थर्टी फाइव को नाइन से डिवाइड कर लेते हैं। तो नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एट्टीन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे थ्री टाइम जाएगा, ये ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। यहाँ पे फाइव में से सेवन जाएगा नहीं, तो यहाँ से वन कैरी करेगा, ये हो जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन में से सेवन जाएगा तो कितना बचेगा, एट। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, इस थ्री को हम ऐसे ही लिख देंगे और डिनोमिनेटर को ऐसे ही लिख देंगे, इस एट को हम ऊपर लिख देंगे। तो ये हमारा मिक्स्ड फ्रैक्शन आ जाएगा। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।